Good morning students, class first, English first, chapter number second. Chapter title is friends makes life good. जो हमारे दोस्त होते हैं वो हमारी लाइफ को अच्छा बनाते हैं। ओके स्टूडेंट्स, ये चैप्टर इसी शीर्षक पर आधारित है। चलिए स्टार्ट करते हैं। Let's start. Once upon a time there lived a very pretty bird. काफ़ी समय पहले, वंस अपॉन अ टाइम यानी कि एक समय पहले, वहाँ पर एक बहुत खूबसूरत चिड़िया रहती थी। हर ब्यूटीफुल फेदर्स, ब्यूटीफुल यानी कि खूबसूरत, फेदर्स यानी कि पंख, वर इन सेवन कलर्स, उसके जो खूबसूरत पंख थे वो सात रंगों में थे। It seemed like a rainbow, it seemed like a rainbow, जो देखने में कैसे लगते थे, बिल्कुल रेनबो जैसे, यानी कि इंद्रधनुष की तरह। She lived a very happy life, वह एक बहुत अच्छी ज़िंदगी जी रही थी, खुशहाल ज़िंदगी। And kept on flying from one tree to another, और एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर उड़ती रहती थी। ऑल द अदर बर्ड्स, जो सभी बर्ड्स थी दूसरी, इन द सराउंडिंग, जो उसके आसपास रहती थी, अप्रिशिएटेड यानी कि सराहना, the colours of the birds beautiful wings, wings यानी कि पंख, मतलब उस जो सारी बर्ड्स थी उसके आसपास रहने वाली, तो जो सभी मतलब आसपास रहने वाली चिड़िया थी उसके, वो उसके कलरफुल पंखों की, बहुत खूबसूरत पंखों की सराहना करती थी। They all wish to play and enjoy with her, उन सभी की क्या इच्छा थी कि वो खेलें उसके साथ और मस्ती करें। बट द कलरफुल बर्ड, लेकिन जो कलरफुल बर्ड थी, व्हाट कॉन्टिन्यूसली अवॉइडिंग, वो लगातार सबको क्या करती थी, अवॉइड, इग्नोर यानी कि अनदेखा कर देती थी। ऑल द बर्ड्स मतलब सभी बर्ड्स को, बिकॉज क्योंकि she did not like them, क्योंकि वह उन सबको पसंद नहीं करती थी, इस वजह से वह सबको लगातार अवॉइड ही करती थी। शी सैड विथ एरोगेंस, वह मतलब घमंड के साथ बोलती थी, यू ऑल आर डिस्गस्टिंग, तुम सभी डिस्गस्टिंग हो, एंड अगली, और अगली यानी कि बदसूरत हो। I do not like you, मैं तुम सबको पसंद नहीं करती हूँ। All the birds always wish to touch her feathers, और जो सभी मतलब बर्ड्स थी उनकी क्या इच्छा थी, यही थी कि वो उसके पंखों को एक बार छू लें। Students, I hope your topic is clear. Okay, if you any problem, any words, any pronunciation, any explanation, you can ask me, I can solve. Thank you.